नमस्कार साथियों, डेली india current affairs के सेशन में आपका स्वागत है। आज का सेशन रहेगा साथियों 14 मई 2024 India current affairs का। इस सेशन के अंदर जितने ही महत्वपूर्ण प्रश्न बने हैं India current affairs के, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। साथ ही उन प्रश्नों से जुड़े हुए जो महत्वपूर्ण तथ्य आपसे पूछे जा सकते हैं उस पर भी जानकारी साझा करूंगा। और साथियों आपकी सुविधा के लिए Infusion Notes के टेलीग्राम पर है जो आपको पीडीएफ मिल जाएगी। यह सेशन आपको पसंद आए तो इस सेशन को लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। मेरा प्रयास है साथियों की 15 मिनट की यह क्लास और इससे बाहर साथियों आपका India current affairs का क्वेश्चन जाएगा नहीं। और पीडीएफ पर पीडीएफ के लिए आप साथियों टेलीग्राम पर जुड़िए, वहां पर आपको डेली पीडीएफ मिलेगी और जैसे ही मंथ आपका पूरा होगा मंथली पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी। तो शुरुआत करेंगे साथियों आज के सेशन की। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि भारतीय नौसेना पोत, भारतीय नौसेना पोत आईएनएस किल्टन ने है जो किसे देश की यात्रा की है। इंपॉर्टेंट साथियों क्वेश्चन रहेगा क्योंकि साथियों जो उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल का एग्जाम हुआ था उसके अंदर सेम का सेम इस प्रकार का क्वेश्चन है जो पूछा गया था कि किस देश के किस जहाज ने है जो श्रीलंका की यात्रा की है। इस प्रकार का क्वेश्चन उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल के अंदर पूछा जा चुका है। और आपसे अभी पूछा गया है कि भारतीय नौसेना पोत आईएनएस किल्टन ने किस देश की यात्रा की है, तो आंसर हो जाएगा वियतनाम की। किसकी की है, तो आंसर हो जाएगा वियतनाम की है जो यात्रा आईएनएस किल्टन ने की है। 12 मई 2024 को पूर्वी बेड़े के आईएनएस किल्टन ने वियतनाम के केम रॉन बे पे पहुंचा है। वियतनाम पीपल्स नेवी और भारतीय दूतावास ने इसका स्वागत है जो किया है। यात्रा का मुख्य उद्देश्य क्या है? पेशेवर बातचीत और खेल आयोजनों और सामाजिक आदान प्रदान और आपस की जो रिश्ते हैं साथियों उनको मजबूत करना इसका प्रमुख उद्देश्य रहेगा। आपसे पूछा जा सकता है कि भारतीय नौसेना पोत आईएनएस किल्टन ने है जो किस देश की यात्रा की, तो आपका आंसर हो जाएगा वियतनाम की है जो यात्रा की है। तो अपने लिए इंपॉर्टेंट साथियों ये क्वेश्चन है रहेगा। आगे बढ़ेंगे साथियों, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि सुल्तान अजलन शाह, सुल्तान अजलन शाह ट्रॉफी है जो किसने जीती है। इंपॉर्टेंट साथियों ये क्वेश्चन है रहने वाला है और आपसे पूछा भी जा सकता है कि सुल्तान अजलन शाह जो हॉकी ट्रॉफी है वो किसने जीती है, तो आंसर हो जाएगा किसने, जापान ने। आपसे पूछा है कि सुल्तान अजलन शाह ट्रॉफी किसने जीती है, तो ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा कि ये किस खेल से संबंधित है। तो साथियों सुल्तान अजलन शाह जो ट्रॉफी होती है वो हॉकी से संबंधित होती है। किससे संबंधित होती है? हॉकी से ये संबंधित होती है। और आपसे पूछा है कि किसने जीती है, तो साथियों जापान ने इसको जीता है। किसने जीता है? आपका आंसर हो जाएगा जापान के द्वारा साथियों इसको जीता गया है। इसके अंदर साथियों जापानी पुरुष हॉकी टीम ने पाकिस्तान को हराकर है जो अपनी पहली सुल्तान अजलन शाह ट्रॉफी जीती है। फाइनल मैच के निर्धारित समय की समाप्ति के बाद मैच दो दो पर समाप्त हो गया और उसके बाद है जो साथियों निर्णायक पेनल्टी शूटआउट में जापान है जो पाकिस्तान को चार एक से हरा दिया। यानी इसका जो फैसला हुआ था वो किसके अंदर हुआ था? पेनल्टी शूटआउट के अंदर साथियों फैसला हुआ था। और जिसके अंदर साथियों जापान ने है जो पाकिस्तान को कितने के अंतर से हरा दिया? चार एक के अंतर से हरा दिया। तो इंपॉर्टेंट है कि सुल्तान अजलन शाह ट्रॉफी है जो किसने जीती है, तो आंसर हो जाएगा जापान ने जीती है। किसको हराकर जीती है, तो आंसर हो जाएगा पाकिस्तान को हराकर जीती है। आगे बढ़ेंगे साथियों, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि एशियाई एशियाई ट्रैम्पोलिन चैंपियनशिप में आपसे पूछा है कि एशियाई ट्रैम्पोलिन चैंपियनशिप में सृष्टि खंडागले ने कौन सा पदक जीता है। आपसे पूछा है कि एशियाई ट्रैम्पोलिन चैंपियनशिप में सृष्टि खंडागले ने कौन सा पदक जीता है, तो इन्होंने साथियों रजत पदक है जो जीता है। कौन सा पदक जीता है, तो आपका आंसर हो जाएगा रजत पदक इन्होंने अपने नाम किया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है रहने वाला है। कौन सा रजत पदक इन्होंने साथियों जीता है। ये कौन सा इवेंट था, तो साथियों छठा एशियाई छठा एशियाई ट्रैम्पोलिन चैंपियनशिप है जिसके अंदर साथियों सृष्टि खंडागले ने है जो रजत पदक अपने नाम किया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है रहने वाला है। और चीन के अंदर साथियों इस प्रतियोगिता का आयोजन है जो किया गया है, तो अपने लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये बनेगा और आपसे पूछा भी जा सकता है। आगे बढ़ेंगे साथियों, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि ग्रामीण महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देने के लिए, ग्रामीण महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देने केंद्रीय कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय नोएडा और हैदराबाद में ड्रोन दीदी योजना के लिए किस कंपनी के साथ समझौता किया है। इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन रहेगा कि ग्रामीण महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देने के लिए केंद्रीय कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय ने नोएडा और हैदराबाद के अंदर साथियों जो ड्रोन दीदी योजना है उसके लिए किस कंपनी के साथ समझौता किया है, तो आंसर हो जाएगा महिंद्रा एंड महिंद्रा लिमिटेड के साथ। ये भी इंपॉर्टेंट है रहेगा। किसके साथ किया है साथियों? महिंद्रा एंड महिंद्रा लिमिटेड के साथ है जो समझौता किया है। कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय आईएनएस ने ड्रोन दीदी योजना के तहत दो पायलट परियोजनाओं के संचालन के लिए महिंद्रा एंड महिंद्रा लिमिटेड के साथ एक समझौता ज्ञापन है जो किया है, तो अपने लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। क्या हम कहां पर ये परियोजना चलेगी, तो नोएडा और हैदराबाद के अंदर ये जो दो परियोजना है इसके लिए साथियों महिंद्रा एंड महिंद्रा लिमिटेड के साथ है जो समझौता हुआ है, तो अपने लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है रहने वाला है। आगे बढ़ेंगे साथियों, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि अरब सागर में, अरब सागर के अंदर साथियों शार्क और रेंज के अनुसंधान एवं संरक्षण के लिए है जो किस देश ने समझौता किया है, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है रहेगा। आपसे पूछा गया है कि अरब सागर में शार्क और रेंज के अनुसंधान एवं संरक्षण के लिए किस देश ने समझौता किया है, तो साथियों भारत और ओमान दोनों देशों ने आपस में क्या किया है, समझौता किया है। आपसे पूछा है कि अरब सागर में शार्क और रेंज के अनुसंधान एवं संरक्षण के लिए किस देश ने समझौता किया है? तो आंसर हो जाएगा भारत और ओमान के बीच है जो साथियों क्या हुआ है, समझौता हुआ है। अरब सागर में शार्क और किरणों से संबंधित अनुसंधान और संरक्षण प्रयासों को बढ़ावा देने के लिए एक महत्वपूर्ण कदम में भारत और ओमान एक संयुक्त पहले शुरू करने के लिए तैयार हैं। यानी दोनों देशों के बीच साथियों ये समझौता हुआ और दोनों देश इस पर मिलकर हैं जो क्या कार्य करेंगे। यानी अरब सागर में शार्क और रेंज के अनुसंधान एवं संरक्षण के लिए किस देश ने समझौता किया? तो आंसर हो जाएगा भारत और ओमान के बीच ये समझौता हुआ है। तो अपने लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि पाकिस्तान सीमा पर अपनी निगरानी क्षमता बढ़ाने के लिए भारत ने कौन से ड्रोन को शामिल किया है, यानी अपनी भारतीय सेना के अंदर कौन से ड्रोन को शामिल किया है। पाकिस्तान सीमा पर अपनी निगरानी क्षमता बढ़ाने के लिए भारत ने कौन से ड्रोन को शामिल किया है? तो आंसर हो जाएगा दृष्टि टेन को है जो साथियों क्या किया गया है, शामिल किया गया है। किसको किया गया है? दृष्टि टेन को है जो साथियों शामिल किया गया है। भारतीय सेना को पाकिस्तान सीमा पर अपनी निगरानी की क्षमताओं को बढ़ाने के लिए 18 जून को पहला हर्मिस 19 स्टारलाइन ड्रोन हासिल होगा। सेना ने इसके लिए तैयारी कर ली है। दृष्टि टेन ड्रोन है जो के नाम से पहचाने जाने वाले हर्मिस टेन के नाम से भी जाना जाता है। यानी साथियों दृष्टि टेन ड्रोन है उसको है जो किसके नाम से, हर्मिस 900 के नाम से भी है जो जाना जाता है। और ये साथियों जून के अंदर है जो भारतीय सेना को मिलेगा। कब मिलेगा? तो आपका आंसर हो जाएगा जून के अंदर है जो साथियों भारतीय सेना को ये मिलने वाला है। तो इंपॉर्टेंट रहेगा कि पाकिस्तान सीमा पर अपनी निगरानी क्षमता बढ़ाने के लिए है जो भारत ने कौन से ड्रोन को शामिल किया है, तो आंसर हो जाएगा दृष्टि टेन या इसको हर्मिस हर्मिस 900 स्टारलाइन ड्रोन भी बोला जाता है। तो अपने लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। और अडानी ग्रुप के द्वारा है जो साथियों इसको है जो भारतीय सेना को प्रोवाइड है जो करवाया जा रहा है, ये भी अपने को याद रखना है, इंपॉर्टेंट रहेगा, पूछा जा सकता है आपसे। आगे बढ़ेंगे साथियों, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि हाल ही के अंदर हाल ही के अंदर हाल ही में पर्वतारोही कामा रीता शेरपा ने माउंट आबू एवरेस्ट पर सर्वाधिक चढ़ने का है जो विश्व रिकॉर्ड बनाया है। इनका संबंध है जो किस देश से है? तो आंसर हो जाएगा नेपाल से। ये भी क्वेश्चन साथियों इंपॉर्टेंट है, रहने वाला है। आपसे पूछा गया है कि हाल ही में पर्वतारोही कामी रीता शेरपा ने माउंट एवरेस्ट पर सर्वाधिक बार चढ़ने का है जो विश्व रिकॉर्ड बनाया है, इनका संबंध है जो किस देश से है? तो साथियों इनका संबंध रहेगा नेपाल से। कहाँ से, किस देश से? तो नेपाल के ये रहने वाले हैं। और सर्वाधिक बार साथियों इन्होंने माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने का रिकॉर्ड अपने नाम किया है। उनतीसवीं बार है जो साथियों इन्होंने माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई है जो की है, तो अपने लिए इंपॉर्टेंट है रहेगा।
आगे बढ़ेंगे साथियों, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। ये इनका फोटो है साथियों, आप देख सकते हैं, और इनका जो संबंध है वो नेपाल से रहेगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि हाल ही में भारत और किस देश ने राजनीतिक पासपोर्ट के लिए वीजा छूटे समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। ये क्वेश्चन साथियों इंपॉर्टेंट है, डीप अगर क्वेश्चन बनेगा तो यहाँ से ही क्वेश्चन बनेगा। आपसे पूछा गया है कि भारत और किस देश ने राजनीतिक पासपोर्ट के लिए वीजा छूटे समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं, तो आंसर हो जाएगा मोल्डोवा। आंसर क्या हो जाएगा साथियों? मोल्डोवा। आंसर आपका हो जाएगा मोल्डोवा। और साथियों भारत के बीच है जो साथियों है जो राजनीतिक पासपोर्ट वीजा छूट समझौते पर है जो हस्ताक्षर किए गए हैं, तो अपने लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। भारत और मोल्डोवा ने राजनयिक और आधिकारिक पासपोर्ट के लिए वीजा छूट पर एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। यह समझौता दोनों देशों के बीच राजनयिक और आधिकारिक पासपोर्ट धारकों को बिना वीजे के एक दूसरे की यात्रा करने की अनुमति है जो देगा। तो इंपॉर्टेंट है कि भारत और किस देश ने राजनीतिक राजनयिक राजनयिक पासपोर्ट के लिए वीजा छूट समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं, तो आंसर हो जाएगा मोल्डोवा और भारत ने दोनों ने साथियों क्या किया है, पासपोर्ट के लिए समझौता है जो किया है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मनी ट्रांसफर के लिए टीसी पे पर किसने लॉन्च किया है? टीसी पे किसने लॉन्च किया है? हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मनी ट्रांसफर के लिए टीसी पे है जो किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो थॉमस कुक इंडिया के द्वारा। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मनी ट्रांसफर के लिए टीसी पे है जो किसने लॉन्च किया, तो आंसर हो जाएगा थॉमस कुक इंडिया के द्वारा है जो साथियों इसको लॉन्च किया गया है। इसके माध्यम से जो अंतर्राष्ट्रीय मनी ट्रांसफर है उसको आसान बनाना इसका उद्देश्य है जो रहेगा। यानी इसके माध्यम से जो अंतर्राष्ट्रीय मनी ट्रांसफर होती है साथियों उसको है जो क्या बनाना, आसान बनाना इसका प्रमुख उद्देश्य रहने वाला है। तो अपने लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा और आपसे साथियों यहाँ से पूछा भी जा सकता है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि हाल ही में चर्चा में फाइव एस कैन की ई का संबंध किससे है? तो ये नया खोजा गया ग्रह है साथियों, इसको किसके द्वारा, इसको साथियों जेम्स वेब टेलीस्कोप जो यूएसए का है यानी नासा के द्वारा साथियों इसको खोजा गया है। और ये साथियों वायुमंडल वाला चट्टानी ग्रह है। इस प्रकार का इसकी जो फोटो है साथियों आप देख सकते हैं कि हाल ही में चर्चा में फाइव एस कैन की ई का संबंध किससे है, तो साथियों इसका संबंध है नया खोजा गया ग्रह है जो इसका रहेगा। और साथियों इसका जो संबंध है इसको जेम्स वेब टेलीस्कोप के द्वारा खोजा गया है। यह वायुमंडल वाला चट्टानी ग्रह है।
अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि विश्व बैंक की recipe for a liveable planet report के अनुसार सर्वाधिक सर्वाधिक उत्सर्जन वाली कृषि खाद्य प्रणाली वाला देश कौन सा बना है? आपसे पूछा है विश्व बैंक की recipe for a liveable planet report के अनुसार सर्वाधिक उत्सर्जन वाली कृषि खाद्य प्रणाली वाला देश कौन सा बना है? तो आंसर हो जाएगा साथियों चीन है जो इसका देश बना है। चीन है जो पहले स्थान पर है साथियों, उसके बाद है जो भारत है और चीन है। भारत और चीन और ब्राजील इसके साथ कुल वार्षिक खाद्य प्रणाली उत्सर्जन के मामले में शीर्ष तीन देशों में से एक के रूप में पहचाना गया है। तो इसके अंदर साथियों चीन है जो इसके अंदर प्रथम स्थान पर रहेगा, ये अपने को याद रखना है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि ओजोन से पानी को शुद्ध करने की तकनीक वाला राज्य का प्रथम पेयजल प्रोजेक्ट है जो कहाँ बन रहा है, ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा। आपसे पूछा है कि ओजोन से पानी को शुद्ध करने की तकनीक वाला, आपसे पूछा गया है कि ओजोन से पानी को शुद्ध करने करने की तकनीक वाला राज्य का प्रथम पेयजल प्रोजेक्ट है जो कहाँ बन रहा है, तो आंसर हो जाएगा शिमला के अंदर। कहाँ पर है? आपका आंसर हो जाएगा शिमला के अंदर साथियों ये प्रोजेक्ट है बन रहा है। ओजोन से पानी को शुद्ध करने की तकनीक वाला राज्य का पहला पेयजल प्रोजेक्ट शिमला में बन रहा है। इस प्रोजेक्ट को जल शक्ति विभाग ने नहीं बल्कि शिमला जल प्रबंधन निगम बना रहा है और ये साथियों वर्ल्ड बैंक से निर्माणाधीन Shimla bulk water से सप्लाई स्कीम में इस तकनीक का इस्तेमाल है जो किया जाएगा। तो अपने लिए इंपॉर्टेंट है कि ओजोन से पानी को शुद्ध करने की तकनीक वाला है जो राज्य का प्रथम पेयजल प्रोजेक्ट है जो कहाँ बनना है, तो आपका आंसर हो जाएगा शिमला के अंदर साथियों ये बन रहा है। तो इस सेशन के अंदर साथियों जितने ही महत्वपूर्ण प्रश्न बन रहे थे india current affairs के, वो मैंने आपके साथ शेयर कर दिए हैं। सेशन पसंद आया है तो इस सेशन को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। कम समय में क्वालिटी कंटेंट के लिए साथियों जरूर फॉलो कीजिए Infusion Notes को, और आपको टेलीग्राम पर है जो क्या पीडीएफ मिल जाएगी, जुड़े रहिएगा। और अगर कोई आप सुझाव देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में अपनी राय।